नमस्कार, मैं हूं आपके साथ आलोक। पारा 36 डिग्री को क्रॉस कर चुका है, राजनीतिक सरगर्मियां जोरों पर हैं और इसी गर्मी के बीच 36 सीटों पर विधान परिषद चुनाव भी संपन्न हुआ। और इस चुनावी सरगर्मियों के बीच कहीं हाथापाई की खबर आई तो कहीं, लेकिन इस पूरी कवायद के बीच जो बड़ी चीज सामने आई, एक रिकॉर्ड मतदान। जी हां, जिसे हम कहते हैं रिकॉर्ड मतदान, बड़े पैमाने पर मतदान हुआ, लगभग लगभग 90% मतदान हुआ। और मतदान को लेकर के बात करें, निर्विरोध चुनाव की बात करें तो बीजेपी पहले ही 9 सीटें निर्विरोध जीत चुकी है, लेकिन समाजवादी पार्टी ने भी साफ तौर पर कहा कि वो भी बढ़त बनाएगी। और इस बीच अखिलेश यादव ने पहले ही कहा था कि अगर निष्पक्ष चुनाव हुए तो समाजवादी पार्टी ही जीतेगी। मुकाबला बीजेपी और समाजवादी पार्टी में ही है मुख्य रूप से अगर देखा जाए, और दोनों ही दलों ने पूरी तरीके से कोशिश की है। क्या कुछ कोशिश की है, किस तरीके से अब आगामी अगर बात करें तो इस पूरी मतगणना के बीच किस तरीके से, चाहे वो सुरक्षा व्यवस्था को लेकर के हो, ईवीएम को लेकर के हो, ऐसे तमाम सारे सवाल भी उठे। तो ऐसे ही कुछ सवालों के जवाब लेंगे आज की इस कुरुक्षेत्र के डिबेट में बड़े पैनल के साथ। तो जल्दी से आए हुए मेहमानों से जो हमारे साथ जुड़े हैं जल्दी से परिचय करा देते हैं। हमारे साथ बीजेपी प्रवक्ता संजय चौधरी जी जुड़ गए हैं। संजय चौधरी जी नमस्कार, बहुत बहुत आपका स्वागत है। एसएम अशरफ जी भी हैं, सपा नेता। एसएम अशरफ जी नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका। वरिष्ठ पत्रकार ब्रजेश शुक्ला जी हमारे साथ हैं। ब्रजेश जी नमस्कार, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है। और साथ ही साथ Bharat Samachar के स्टूडियो में राजनीतिक विश्लेषक के तौर पर रुद्र प्रताप दुबे जी हमारे साथ जुड़े हैं। रुद्र जी नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका। मैं सबसे पहले सवालों और जवाबों के सिलसिले को आगे बढ़ाऊं, मैं संजय चौधरी जी आपके पास आ रहा हूं। संजय चौधरी जी, 36 सीटों पर बात करें, 9 सीटें निर्विरोध पहले ही आप लोग जीत चुके, 25% यानी कि पहले ही जीत दर्ज करा चुके हैं। अब बाकी की जो 75% के लिए है चुनाव की जो जद्दोजहद जारी थी, फिलहाल कहां पर पार है और किस तरीके के आज मतदान को लेकर के पहली टिप्पणी जरा चाहूंगा।
देखिए, मुझे लगता है कि विधानसभा चुनाव में जिस प्रकार से UTTAR PRADESH की जनता ने अपने जनादेश का बुलडोजर UTTAR PRADESH में विपक्षी दलों के ऊपर चलाया है, जनता के निर्वाचित प्रतिनिधियों के जनादेश का बुलडोजर वैसे ही इस MLC के चुनाव में चलेगा और भारतीय जनता पार्टी शत प्रतिशत सीटों को जीतकर UTTAR PRADESH में निश्चित रूप से रिकॉर्ड बनाने वाली है।
हम्म
अपर हाउस में भी भारतीय जनता पार्टी पूरे बहुमत के साथ आएगी और जो जनता ने विश्वास भारतीय जनता पार्टी को दिया है उस सेवा भाव के साथ UTTAR PRADESH की जनता की सेवा में भारतीय जनता पार्टी दुगने उत्साह के साथ लगेगी। यही आज के दिन भाजपा का निष्कर्ष है।
तो संजय जी क्या कह सकते हैं फिर ये जो अभी विधानसभा चुनाव के जो नतीजे आए हैं, उनका जो उत्साह है, जो आत्मविश्वास है, वो सर चढ़कर बोल रहा है?
निश्चित रूप से UTTAR PRADESH की जनता ने जिस प्रकार का ऐतिहासिक बहुमत और इतने अंतराल के बाद अविश्वसनीय जनादेश भारतीय जनता पार्टी को दिया था, जिस पर कोई विश्वास करने की हिम्मत नहीं जुटा रहा था, जहां पांच-पांच साल में सरकारें बदल जाती हों, वहां भारतीय जनता पार्टी को फिर से सरकार बनाना और दो तिहाई बहुमत के साथ UTTAR PRADESH की जनता का जनादेश आया है, तो मुझे लगता है कि उसका संदेश बहुत साफ है और यह संदेश बहुत दूर तक जाएगा और भारतीय जनता पार्टी अपनी प्रतिबद्धता के आधार पर जनता के लिए सेवा के लिए फिर से जुटेगी, यही संदेश है।
जी। जी। चलिए एस एम अशरफ जी, मैं आपके पास आ रहा हूं। आप लोगों ने भी जबरदस्त तरीके से प्रचार किया, पूरी तरीके से जीत को लेकर के, आप कितना आश्वस्त नजर आ रहे हैं और आपको किस तरीके से ये आज का जो दिन हुआ, मतदान 90% रिकॉर्ड मतदान हुआ, कहां पे है पा रहे हैं?
नहीं नहीं, हम समझते हैं काफी अच्छा हमारे फेवर में रिजल्ट रहेगा, क्योंकि उसमें बहुत से प्रत्याशी हमारे ऐसे हैं जो पहले MLC रह चुके हैं, वो कंटिन्यू कर रहे हैं।
हम्म
और जब आदमी कंटिन्यू कर रहा है तो क्षेत्र में उन लोगों ने काम किए हैं, लोगों से उनका संपर्क है। तो मुझे पूरी उम्मीद है, क्योंकि मेरे नेता ने एक ही बात कही थी कि अगर चुनाव जो है फेयर हुए तो इसका रिजल्ट बहुत अप्रत्याशित होगा और ठीक ठाक सीटें हम जीत के लेके जाएंगे।
हम्म
अब जहां तक सवाल चूंकि इनके अहंकार की बात है चौधरी साहब के, तो चूंकि अभी जीत जो है तमाम ऐबों पर पर्दा डाल देती है, जब आप कोई चीज जीतते हैं तो ठीक है, इस वक्त इनका टाइम है, जिस तरह से चाहे बयान करें। अब तो बुलडोजर इनके सर पर चढ़ गया है, हर बात में कहीं ना कहीं इनको बुलडोजर को लेके आना है, चाहे वो चुनाव हो चाहे वो आम भाषा हो। तो ठीक है, इनकी चीजें इनको मुबारक हो। और फिलहाल तो हम यही कह सकते हैं, बाकी इंतजार करते हैं बारह तारीख को क्या होता है।
जी चलिए ब्रजेश जी, मैं आपके पास आ रहा हूं। जिस तरीके से इस पूरे मतदान, अभी मैं कोई राजनीतिक टिप्पणी नहीं कर रहा हूं, ना ही मैं कोई सवाल ऐसा, लेकिन इस पूरे सिनेरियो को आप किस तरीके से देख रहे हैं? पर्चा दाखिल के दौरान जो चीजें सामने आई, कुछ आरोप प्रत्यारोप लगे, दोनों दलों ने पूरी तरीके से भरपूर कोशिश की और दोनों ही दल अपनी जीत को लेकर के पूरी तरीके से आश्वस्त नजर आ रहे हैं। ब्रजेश जी।
देखिए, पिछले तीन चालीस साल से देखा जा रहा है कि ये जो विधान परिषद की स्थानीय प्राधिकारी के चुनाव होते हैं, वहां पर सत्तारूढ़ दल काफी प्रभावी रहता है। और ये आज की बात नहीं है, ये लगातार हो रहा है।
करीब चालीस वर्ष हो गए, पचास वर्ष हो गए, ये लगातार ये ट्रेंड देखा गया है।
हम्म।
तो इस बार नौ तो उनके निर्विरोध हो चुके हैं और मुझे लगता है कि सत्तारूढ़ दल का प्रभाव ज्यादा रहता है, क्योंकि इसमें जो वोट देने वाले होते हैं वो पार्षद होते हैं, बीडीसी मेंबर होते हैं, तो, तो वो लोग सोचते हैं कि सरकार से संबंध बना रहे और सरकार से मदद मिलती रहे और प्रशासन का भी काफी हस्तक्षेप रहता है इसमें।
हम्म।
तो मुझे यही लग रहा है कि और फिर उससे बड़ी बात है कि दुगुनी, ये भी विधानसभा का दुगुनी दुपक्षी चुनाव है ये, इसमें कोई तीसरा है नहीं।
हम्म हम्म।
कांग्रेस ने अपना प्रत्याशी नहीं खड़े किए हैं, बहुजन समाज पार्टी ने अपने प्रत्याशी नहीं खड़े किए हैं, तो ये समाजवादी पार्टी से टक्कर है और मुझे लगता है कि सत्तारूढ़ दल कहीं ज्यादा प्रभावी दिख रहा है मुझे इस चुनाव।
हम्म। जी। जी बिल्कुल रुद्र जी, मैं आपके पास आ रहा हूं। रुद्र जी, जैसा कि सत्तारूढ़ दल ज्यादा प्रभावी लग रहा है, ज्यादा कम की बात नहीं, लेकिन दोनों ने मेहनत की है, दोनों ने पूरी तरीके से तस्वीर दिखाई है और दोनों ने प्रचार में भी कोई कोर कसर नहीं छोड़ी है। रुद्र जी, लेकिन जब कहा जाता है कि सत्ता जिसकी और उसी का ये ज्यादा जीत दर्ज करती है, इसको आप किस नजरिए से देख रहे हैं?
मुझे लगता है ये लोकतंत्र पे दाग है। अगर विधायक के नीचे होने वाले चुनाव, चाहे वो प्रधान के चुनाव हों या MLC के चुनाव हों, अगर वो पहले से ये पता चल जाए कि ये सत्ता का चुनाव होता है जो कि है असल में, तो ये फिर लोकतंत्र कहाँ रह गया?
हम्म। हम्म।
अगर हमें ये पता हो गया कि जिसकी सरकार है उसी के लोग चुन के आने हैं, तो वास्तव में लोकतंत्र कहाँ है? और क्या राजनीतिक दल इसको सुधारने के लिए प्रयास कर रहे हैं? जैसा कि मुझे याद है कि ग्राम प्रधान के दौरान भी लगातार आ, हिंसा की खबरें आई, कई जगह पे किसी महिला की साड़ी घसीटी गई, तमाम बातें हुई। उतने वक्त भी विपक्ष के एक बड़े नेता ने कहा था कि अगर हमारी सरकार आई तो हम बताएंगे कैसे होता है।
हम्म।
असल में इन चुनावों को कैसे सत्ता पक्ष के चंगुल से निकाला जाए, बात पे इस, बात इस पे होना चाहिए। ये रहा इसका एक दुखद पहलू। एक इसका सुखद पहलू ये है कि माननीयों ने आज आगे बढ़ चढ़ के मतदान किया।
हम्म।
90% से ऊपर वोटिंग हुई। आलोक जी, आपको अगर ध्यान हो पिछले विधानसभा चुनाव में जयंत जो लोकदल के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, उन्होंने भी अपना वोट नहीं कास्ट किया था, लेकिन आज आज उन्होंने समझ लिया है।
जी।
कभी जितने भी बड़े नेता मैंने देखे हैं सबने ले जाकर अपने वोट को कास्ट किया। ना सिर्फ कास्ट किया है बल्कि उन्होंने कहा भी है कि ये उनके हक में आएगा रिजल्ट या उनके हक में हम लोग अच्छा लड़ रहे हैं।
हम्म।
तो एक अच्छा प्रभाव ये भी है कि माननीयों ने आगे बढ़ के मतदान किया। लेकिन फिर से वहीं पे आते हैं, अगर ये सत्ता पक्ष का चुनाव बन के रह जाता है तो चुनाव आयोग को इस पर नजर रखनी पड़ेगी और खासकर राजनीतिक दलों को जरूर रखनी पड़ेगी कि ऐसा क्यों होता है कि जिसकी सरकार होती है उसी के अधिकतर प्रधान चुन लिए जाते हैं, उसी के अधिकतर MLC आ जाते हैं।
हम्म।
आलोक जी,
जी चलिए, मैं एस एम अशरफ जी आपके पास आ रहा हूं। ये तो मैंने तैयारियों को लेकर के बात की, किस तरीके से दोनों राजनीतिक दल अपनी अपनी जीत को लेकर के आश्वस्त हैं, लेकिन आपने कहा कि अखिलेश यादव जी का भी ट्वीट आया और उन्होंने साफ तौर पर कहा कि अगर निष्पक्ष चुनाव हुए तो समाजवादी पार्टी ही जीतेगी। आपको क्यों ऐसा लग रहा है कि कहीं ना कहीं जिस तरीके से कि ये चुनाव निष्पक्ष नहीं है?
हमें हमें नहीं लग रहा है, आपको भी यही लग रहा है।
हम्म हम्म
आपने देखा होगा कि पिछले जो जो इनके निर्विरोध लोग चुने गए वो किस तरह से चुने गए, कितना दबाव उन पर बनाया गया, कितना प्रेशर बनाया गया, किसी से पेपर छीन लिया गया, किसी को नॉमिनेशन नहीं करने दिया गया।
हम्म
तो इस बुनियाद पे ये बात कही जा रही है। आज ही कानपुर की एक घटना है कि वहां के डीएम तमाम पत्रकारों को धमका रहे हैं। तो आप आप समझ रहे हैं ना, जब पत्रकार को धमकाया जा रहा है तो किसी जो है पार्षद को धमकाया जाएगा, किसी जो है बीडीसी मेंबर को धमकाया जाएगा। तो इस तरह की बातें हो रही हैं कि अगर चुनाव फेयर होगा तो नेचुरल बात है, हम चुनाव में कंटेस्ट में और हमें पूरी उम्मीद हम चुनाव जीतेंगे। तो इसी एक बात को लेकर मेरे राष्ट्रीय अध्यक्ष ने कहा है।
हम्म
अब देखते हैं, अब आज की घटनाएं एक दो जगह छुटपुट घटनाएं हुई, वो हमसे ज्यादा आपको पता है कि उसको किस तरह से करना है, क्या करना है। आप तो सारी चीजों में नजर निगाह रखे हुए हैं। लेकिन मेरा कहना यह है कि चुनाव को अगर अब तो हो गया जो होना था, मुझे पूरी उम्मीद है कि इस चुनाव के अंदर हमारा परफॉर्मेंस बहुत बेहतर रहेगी।
हम्म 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 जी संजय जी, लगातार ये सवाल क्यों उठ रहे हैं? ये बहुत जिम्मेदारी से मैं इस सवाल का जवाब चाहूंगा कि निष्पक्ष नहीं हो रहा है, दबाव बनाया जा रहा है और कुछ चीजें, तस्वीरें ऐसी भी नजर आई, चाहे वो नामांकन दाखिल करने को लेकर के हो, चाहे वो खारिज करने को लेकर के हो, तो ऐसे कई मामले सामने आए जिसको लेकर के विपक्ष को कहीं ना कहीं एक मौका मिला।
देखिए, मैं आपके चैनल पर पिछले 10 मिनट से बैठा हूं और इस डिबेट के पहले भी मैं एक स्टोरी देख रहा था कि किस प्रकार से फर्रुखाबाद में समाजवादी पार्टी के लोग हिंसा फैला रहे थे।
हम्म
यानी कि हिंसा जो फैला रहे हैं, लोकतंत्र को जो प्रभावित कर रहे हैं, जिनके खिलाफ कार्रवाई हो रही है, वो ही लोग कह रहे हैं कि चुनाव निष्पक्ष नहीं हो रहा है। यानी कि चोर चोरी भी कर रहा है और ऊपर से यह भी कह रहा है कि हमें चोरी नहीं करने दी जा रही है।
हम्म
समाजवादी पार्टी के लोग विधानसभा चुनाव के पहले यही कह रहे थे कि ईवीएम मशीन हैक हो रही है, लोकतंत्र को दबाया जा रहा है। तो जिन्हें लोकतंत्र स्वीकार नहीं है, जिनके सहयोगी दल वोट डालने नहीं आ रहे हैं, लोकतंत्र की भावना के साथ जो भेदभाव कर रहे हैं, वही इस प्रकार का आरोप लगा रहे हैं। मुझे लगता है कि लोकतंत्र में जनता के आदेश से बड़ा कोई आदेश नहीं है और अगर जनता इस प्रकार का आदेश दे रही है तो इसको पूरी ईमानदारी के साथ, सच्चाई के साथ स्वीकार करना चाहिए।
जी जी
जो जनता के निर्णय को भी सच्चाई के साथ स्वीकार करने का साहस नहीं जुटा पा रहे हैं, मुझे लगता है कि ये इसी प्रकार के आरोप लग रहे हैं।
जी
मुझे लगता है कि ये आरोप सच्चाई से परे हैं और आपकी रिपोर्ट भी ये बता रही है कि जो मैं कह रहा हूं वही सच्चाई है।
जी जी जी, हम तो जो खबर होती है वो पूरी निष्पक्ष तरीके से दिखाते हैं, लेकिन एस एम अशरफ जी लगातार ये सवाल उठा रहा है, जब हमने आपका ही सवाल पूछा कि निष्पक्ष को लेकर के अगर निष्पक्षता से हुए चुनाव, तो ये सवाल बार बार क्यों उठता है? लेकिन खबरें भी अभी ऐसी इस तरीके से लगातार आ रही हैं, लेकिन कभी ईवीएम का रोना, कभी किस तरीके से अन्य चीजों को लेकर के, क्या पहले से ही हार का डर मानते? ये सवाल इसलिए भी उठ रहा है कि आप लोग पहले से ही जिस तरीके से ईवीएम की बात करने लगते हैं, निष्पक्षता की बात करने लगते हैं।
नहीं नहीं, कोई कोई ईवीएम की बात नहीं की हमने, तो धन्यवाद दिया, तीन करोड़ लोगों ने हमें वोट दिया, सबका हमने शुक्रिया अदा किया।
हाँ। हम्म।
हमने ये भी माना हमारे नेता ने कि जनता ने हमको कहा है कि आपको संघर्ष करना है, आपको जो है विपक्ष में बैठना है, हमने तो सम्मान किया।
हम्म।
लेकिन सवाल इस बात का होता है, अगर ईवीएम के ऊपर ओपन बैलेट, आप देख रहे हैं कि मिर्जापुर सोनभद्र के डीएम को सिर्फ इसलिए किया गया क्योंकि डीएम ने बैलेट पेपर को सील नहीं किया।
नहीं जी।
अब अगर डीएम ने बैलेट पेपर को सील नहीं किया और चुनाव में कहीं निष्पक्षता नहीं हुई तो उस पर क्या एतराज करना हमारा हक नहीं है?
जी। नहीं नहीं, ऐतराज करिए, लेकिन आप लोग का किस तरीके से अशरफ जी ट्वीट आ रहा है कि लोकतंत्र की हत्या हो रही है और प्रशासन भी इसका सहयोग कर रहा है, इसलिए सवाल उठ रहा है।
अगर आप कोई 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 जो है अधिकारी पीठासीन जो है बिल्कुल नहीं। अब जब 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 प्रशासन जब प्रशासन मिला होगा और हत्या करेगा तो कहा जाएगा हत्या। अब आप कह रहे हैं कि जो है चोरी भी और सीना चोरी भी, ये काम जो है चौधरी साहब कर रहे हैं।
जी। नहीं नहीं, आप सब, आप सब पर अशरफ जी सवाल उठा लेंगे, आप शासन पे उठा लेंगे, प्रशासन पर उठा लेंगे, पुलिस पर उठा लेंगे, आप सरकार पर सवाल उठा लेंगे।
क्या आप चाह रहे हैं कि मारे भी और हम रोए भी ना? मतलब आप आप हमें
मेरा एक सवाल का आप जवाब दीजिए अशरफ जी, मेरे एक सवाल का आप जवाब दे दीजिए।
नहीं नहीं नहीं, ऐसा ऐसा कुछ भी नहीं है। ये हम ये हम नहीं ये हम नहीं उठा रहे हैं, ये आप भी उठा रहे हैं।
हाँ जी, बात हम और अहम की नहीं है, मेरे एक सवाल का जवाब दे दीजिए, मैं एक पार्टी के तौर पर बात कर रहा हूं जी, मेरा एक सवाल का जवाब दे दीजिए।
फर्क इतना है कि हमारे कहने पे हम तो वो चीजें लेके आ रहे हैं। क्या
अगर कहीं माना कहीं धांधली हो रही है, कहीं निष्पक्षता से दिखाई जा रही है, तो आप वो अगर आपके पास वीडियो है तो वो वीडियोस को लेकर के आप चुनाव आयोग जाइए, आप आप शिकायत करिए,
बताइए। बहुत अच्छी बात आपने कही है। चुनाव आयोग कितनी चीजों को संज्ञान लेता है और क्या करता है आपको मालूम है? एक विधायक जी मंत्री बना गए जिन्होंने यह कहा था कि दाढ़ी मुसलमानों की नोच के चुटिया में लगा देना चाहिए, और उनको आपने मंत्री बना दिया। क्या किया चुनाव आयोग ने? आप इस तरह की बात कर रहे हैं आलोक जी, मुझे हैरत हो रही है। चुनाव आयोग भी मूक दर्शक बना गया।
आप सवाल उठाइए सब पे, आप आप जितनी भी संवैधानिक संस्थाएं हैं आप उन पर सवाल उठाइए, और हम अगर सवाल पूछते तो आप हम ही पे सवाल उठा दे।
अब सत्कार सत्ता चूंकि जिसकी है,
बहुत बढ़िया भाई, चलिए इस सवाल का जवाब मैं किसी राजनीतिक दल से नहीं लूंगा, इसलिए मैं ब्रजेश जी के पास आऊंगा।
अब आप बताइए बताइए उन्होंने राजा तिलोई तिलोई के तिलोई के
हाँ ठीक है, वो वो मैं दिखा रहा हूं, ऐसे ऐसे कई जगह मामले सामने आए। ब्रजेश जी, संवैधानिक संस्थाओं पर सवाल उठा देते हैं जब पहले भी, चाहे वो चुनाव आयोग को लेकर के बात करें, पुलिस को लेकर के बात करें, शासन को लेकर के बात करें, प्रशासन को लेकर के बात करें।
बस वही बात।
चुनाव है और जो प्रधान है, बीडीसी हैं, इनसे लगातार संपर्क जो लोग रखते हैं उनका चुनाव है।
हम्म।
और जहां तक ये जो बेईमानी है, तो अब जो सत्ता से जुड़े हैं सारे जितने चुने हुए प्रतिनिधि हैं चाहते हैं कि साहब उनका काम हो, जो सत्तारूढ़ दल है उनका काम करे, ये भी एक लालच होता है। वरना चालीस पचास साल से एक ही ट्रेंड कैसे चल रहा है? अब आप सवाल उठाइए, मैं नहीं कहता हूं सवाल मत उठाइए, लेकिन मतगणना के दो दिन पहले विधानसभा के चुनाव के पहले क्या हुआ?
हम्म।
आप हर आदमी को दौड़ाए ले रहे हैं, हर गाड़ी का तलाशी हो रही है, क्या मतलब है? मैं गया था, मैं मतगणना स्थल में गया था, मैंने देखा जाकर के क्या स्थिति बन गई थी।
हम्म।
तो इस तरह नहीं होता, आपको थोड़ा संयमित होना पड़ेगा, आपको थोड़ा व्यवस्था में चलना पड़ेगा।
हम्म।
यही नहीं कि हर हर अधिकारी बेईमानी करने में उतारू है, आप हर चीज की तलाशी ले रहे हैं, हर गाड़ी में ऊपर चढ़े जा रहे हैं, इस तरह नहीं करते हैं।
जी।
अब आप सवाल उठाइए, आप पकड़िए यदि कमियां हैं, लेकिन बिल्कुल दुभा हिंसा फैलाने लगिए, गाड़ी के ऊपर चढ़ जाइए, उसको तो ये कोई चुनाव नहीं होता है।
जी चलिए ब्रजेश जी, आपकी बात मुझे लगता है अशरफ जी अच्छे से सुन रहे हैं और अपनी जवाब भी देना चाह रहे हैं। मैं कट टू कट सवाल का कट टू कट जवाब चाहूंगा अशरफ जी, मैं इसीलिए आपके पास आ रहा हूं सीधे। जी।
ब्रजेश शुक्ला जी बड़े पत्रकार हैं, बहुत ज्यादा मैं उनके ऊपर कोई क्रिटिसाइज नहीं करता, एक निष्पक्ष पत्रकार भी हैं ये।
हम्म।
लेकिन मेरा कहना यह है, क्या एक पीठासीन अधिकारी की ऑडियो वायरल नहीं हुई जिसमें वो किसी से बात कर रहा है कि साहब हम उसको कैसे मशीन को चेंज करते हैं? अगर इस तरह की चीजें वायरल हो रही हैं, एक पीठासीन अधिकारी वायरल कर रहा है, तो सवाल उठाना आप क्या करें? अब इसका तो मतलब यह है कि कोई भी घटना हो जाए आप खामोश बैठे रहिए, आप बोलिए नहीं। तो सवाल है कि अगर सत्ता के दबाव में कहीं ना कहीं चुनाव होगा, कहीं ना कहीं एडमिनिस्ट्रेशन पीठासीन अधिकारी को दबाव डालेगा कि आपको मशीन एक्सचेंज कर देना है, तो आप क्या करेंगे फिर? तो ऐसी बातों पर सवाल नहीं उठाएं। ये मैंने नहीं बताया, ये आप ही लोगों ने दिखलाया है।
जी।
तो मेरा कहना ब्रजेश शुक्ला जी से कि आप बड़े पत्रकार हैं, आपकी बड़ी अच्छी इमेज है, कम से कम एनालिसिस सही किया करिए आप।
तो संजय जी, फिर विपक्ष साफ तौर पर इस बात को कह रहा है, तो अब आप इसकी किस तरीके से अब आप जांच करवाएंगे कि सत्ता के दबाव में ये चुनाव हुआ, ये बात बार बार क्यों आ रही है, जबकि बार बार निष्पक्षता की बात कर रहे हैं आप लोग।
देखिए, ऐसा है कि जिनको जनता के निर्णय को स्वीकार करना नहीं है, जो ये मन बना चुके हैं कि हम जनता चाहे जो कुछ निर्णय कर दे, हम अपनी ही बीन बजाते रहेंगे, तो वो इसी प्रकार के प्रश्नों को उठाते रहेंगे।
हम्म।
देखिए, लोकतंत्र में सबसे बड़ी बात है कि जनता का निर्णय ही सबसे बड़ा निर्णय है और जनता इस प्रकार का निर्णय दे रही है। मुझे लगता है कि एकाध अपवाद की घटना के आधार पर पूरे के पूरे तंत्र पर प्रश्न चिन्ह उठा देना, ये हार की खींच को अभी भी अपने मन में रखे हैं और जनता के निर्णय को सही भावना के साथ, सकारात्मक रूप के साथ स्वीकार नहीं कर रहे हैं, अपनी गलतियों को स्वीकार नहीं कर रहे हैं।
हम्म। अच्छा संजय जी, मान लिया कि ये हार की टीज हो सकती है, ठीक हो सो, हाँ संजय जी मेरे सवाल का जवाब दे दीजिए, हार की टीज हो सकती है मान लिया, लेकिन जो मामले सामने आए, जैसा कि अशरफ जी ने सवाल उठाए कि कुछ वीडियोस वायरल हो रहे थे और उन्होंने संवैधानिक संस्थाओं पर सवाल, आप लोग भी अब इस तरीके से एक बात रखेंगे ना अपनी कि हाँ जो मामले सामने आए उन पर हमने भी जांच कराई है, इस बात को आपको भी मानना होगा और कहना होगा।
जनता की सेवा में किसी प्रकार का इनका भाव कम रहा होगा।
नहीं, इस पर निर्णय निर्णय करने का भारतीय संविधान के अंदर किसको अधिकार है? अधिकार तो चुनाव आयोग को है, वही इसकी सर्वोच्च संस्था है। सर्वोच्च संस्था के पास जाएंगे, वो उसका उचित उत्तर देगी।
हम्म जी
इसका एक राजनीतिक दल होने के कारण भारतीय जनता पार्टी तो इस पर जांच करेगी नहीं। जांच करने की अथॉरिटी कौन है?
हम्म
चुनाव आयोग है। तो मुझे लगता है कि इसको इनके पास जो भी ग्रीवांसेस हैं, इनको लगता है कि यह चीज ठीक नहीं है, उसके लिए भारतीय संविधान ने जो जो व्यवस्थाएं बनाई हैं उनके पास जाएं।
जी जी बिल्कुल, यही तो सवाल मैंने अशरफ जी से पूछा था। अशरफ जी, सरकार क्यों, अब चुनाव आयोग है ना उसके लिए अथॉरिटी, वो, वो पूरी तरीके से अब जांच करेगी, लेकिन वो जांच करेगी, आपने पहले ही माइंडसेट कर लिया कि सवाल उठाए।
इन्हें नहीं <laughs>
चलिए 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 बताइए, चुनाव आयोग के चुनाव आयुक्त लवासा साहब का क्या हुआ?
हम्म
लवासा साहब ने जब डिफर किया था तो उनका हशर क्या हुआ आपके सामने? अब देखिए, इस तरह की बातें बेमानी हैं। आज के डेट में कोई भी संवैधानिक संस्था अपने हिसाब से काम नहीं कर पा रही है और ये एक वो ट्रूथ है जो सामने नजर दिखलाई पड़ रहा है। अब चूंकि ये सत्ता में है, जितना चाहे बड़ी बड़ी बातें करें, हमको आपको सुनना पड़ेगा। दिल्ली एमसीडी का चुनाव हो रहा था, चुनाव आयोग चुनाव डिक्लेयर करने जा रहा है और उसी टाइम जो है गृह मंत्रालय कह रहा है कभी चुनाव नहीं हो सकता चुनाव आयोग से, क्यों आप इंटरफेयर कर रहे हैं?
जी जी
राज्यसभा तक में सवाल उठाइए। तो सवाल ये नहीं, ये चूंकि बेशर्मी इनको आ चुकी है, इनको कोई फर्क ही नहीं पड़ता, इनको कोई फर्क नहीं पड़ता।
चलिए, बड़ी बड़ी बातें लेकिन कौन कर रहा है। रुद्र जी, मैं एक सवाल का आप जब, जब आप संवैधानिक संस्थाओं पर सवाल उठाएंगे, एक दो उदाहरण हो सकते हैं जैसा कि ब्रजेश जी ने कहा, तो यानी कि आपने अगर माइंड सेट कर लिया है तो फिर आपको कोई भी निर्णय आएगा वो आपको लगेगा इसमें पार्शियलिटी हुई है।
इतना बड़ा लोकतंत्र है, इतना गौरवशाली लोकतंत्र है, हमें लगता है कम से कम संवैधानिक संस्थाओं को हमें बख्श देना चाहिए।
जी
वो अपने काम आज से नहीं, बहुत दिन से कर रही हैं। हर वक्त जो भी कोई हारता है या विपक्ष में होता है वो उस पर आवाज़ उठाता रहता है। चलिए लोकतंत्र का इतनी आप छूट दे दीजिए कि वो आवाज़ उठा सके, लेकिन उसी बात को पकड़ के बैठ जाना, ईवीएम पे लगातार बात होना और सिर्फ और सिर्फ बात प्रेस कॉन्फ्रेंस तक टिक जाना, उसके आगे नहीं जाना। आप देखिए ईवीएम के मुद्दे को कोई आगे लेके गया, कोई ऐसी निर्णायक अदालत में लेके गया, निर्णायक जगह पे लेके गया जहां बात हो, या कोई किसी दल, राजनीतिक दल ने बहिष्कार कर दिया चुनाव का कि जब तक ईवीएम से होगा हम नहीं लड़ेंगे, ऐसा कुछ भी नहीं हो रहा। तो ये सिर्फ अगर आप पब्लिक के बीच में लेके आते हैं और इस तरह के संविधाओं संस्थाओं पर हमला करते हैं तो मुझे लगता है ये कम से कम लोकतंत्र के लिए ठीक नहीं, क्योंकि पॉलिटिकल साइंस पाठ्यक्रम के रूप में शामिल है यूनिवर्सिटीज़ में, बच्चे उसे पढ़ते हैं, उन्हें मालूम है संवैधानिक संस्थाओं का क्या इतिहास रहा और किस तरह इसका महत्व रहता है, तो कम से कम उनकी गरिमा को बचा के रखना चाहिए।
जी बिल्कुल, आरोप प्रत्यारोप, पक्ष विपक्ष अपनी जगह, जी, अपनी जगह है।
आलोक जी, आलोक जी, मैं आलोक जी एक बात मैं कहना चाहता हूं।
जी जी जी, अपनी बात रखिए, ठीक है, मुझे एक ब्रेक लेना है। हाँ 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 ब्रजेश जी बोलिए।
आलोक जी ये कहना चाहता था कि समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता का अपना जो पीड़ा है वो उचित है, वो उस पर वो संदेह व्यक्त कर सकते हैं।
हम्म जी। जी।
और इस पे सवाल था। मेरा कहना दूसरा है, मेरा कहना है कि उसी को एक शांत प्रक्रिया से, शांतपूर्वक ढंग से, ये नहीं कि सारे लोग गाड़ी के ऊपर चढ़े जा रहे हैं, तो इसको भी हम लोगों को ध्यान रखना चाहिए।
हम्म।
मैं इनके अधिकारों की चुनौती नहीं दे रहा हूं, मैं कह रहा हूं एक प्रक्रिया है, उसके तहत सारी जांच हो, आप निगरानी रखें, आप उन पर सतर्क निगाह रखें।
जी।
लेकिन आप देखिए जिलों जिलों में 20 लोग गाड़ी में चढ़ गए, तो उससे क्या हो, आपकी पार्टी की बदनामी होती है, राजनीतिक दलों की बदनामी होती है। ये मैं कहना था, मैं उनके अधिकार पर सवाल नहीं उठा रहा।
चलिए, आपने जो कहा अशरफ जी भी समझ रहे हैं। मैं यहां पर एक ब्रेक के लिए रुक रहा हूं और ब्रेक के बाद जब मैं आऊंगा तब जो विरोध हो रहा है जिस तरीके से, लेकिन उस विरोध में भी एक विरोधाभास है, क्यों है, मेहमानों से जवाब लेंगे। एक छोटा सा ब्रेक, फौरन हाजिर होते हैं।